असलाम उलेकूम क्या हाल है अब सब का आई ओ बिल्कु ठीक है खुश है एंड मज़े में हम भी अलम्दिल्ला बहुत अच्छे हैं तो मैं आपको दिखाती हूँ आज हम लोग की यहां फूर्ट्स की एक सौफ है पहचान की मतलब अच्छी है काफी पहचान की तो हम लोग उनसे मंगा लेते हैं फूर्ट्स वगेरा फॉन कर देते हैं तो घर में आ जाते हैं तो यह देखें नारियल पानी इन्होंने बोल दिये थे तो यह आ चुके हैं और दो मलाई वाले हैं जो कि सीरी नायमाक लीए और मेरे और नज्जू के लिए पानी वाला है उन्ली तो ये बहुत जरूरी होता है महीने में एक बार पिए जिसके पास जो पी सकता है उसको हपते में एक बार पिए बहुत जरूरी होता है और वो इसलिए होता है क्योंकि जैसे कमजोरी लगती है तो जो बॉटल वगेरा लगाते हैं पानी की कमी हो जाती है तो यह सब इससे नहीं होती है और यह बहुत ज्यादा प्रोटीन वाला होता है तो जरूर पीना चाहिए हो गर्मी में तो बहुत जरूरी है पीना और पपा सबी चीज़े तो यह देखिए पपाया बचा है और इनका वाला यह डिूटी से आए नहीं है तो इन्होंने पीए नहीं अभी और यह देखिए यह मैंने अच्छे से सैट कर ली हूँ अपने हिसाब से मैनेज कर ली हूँ जो जादा जरूरी का वो सामने रख ली हूँ और ज इसमें जो पॉफी कितनी साई बॉडल दिख री ना उसमें हान चीज अलग अलग है मतलब इलाइची वगेरा वो सब और ये इसमें रख ली हूँ मैगी नूडल्स इसमें जो जरूरी रहता है इंस्टेंट तोस वगेरा वो रख दी उस रैक में और देखिए मुझे अपना क अब ये रेड वाला आ गया है सो पती रेड वाली आ गई तो अब ये भी मैने सामने बिल्कूर रखी और इससे देखती हूँ तो बहुत एनरजी मिलती हूँ मुझे और बहुत अच्छा लगता किचन में काम करने में और वहां खाना वगेरा बनाने में तो इस तरीके से अ नारियल पानी पी के मस्क बैठें अब मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पर यह देखे मैंने कैक्टस लगाया है यहाँ पर विंडो में रखी हूँ अभी इसी में रखें बट इसको दूसरे गमले में सिफ्ट करना है क्योंकि इतने छोटे में तो होगा नहीं और यह साइट से दोनों जाएगा तो इतना खुबसूरत लगता है लगती है विंडो बहुत पहर क्योंकि इस से पहले इसी तरीके से था बट वो अब सूख गया है और ये इस तरीके से मैं अपने हॉल को डेकुरेट की हूँ और ये दोनों देखिए मस्ती में चूर हैं मस्तिया कर कर रही है दोनों अपने में लगी हुई थी और नजुकए हैं ड्यूटी तो और ये हो गया जूते चपल का स्टेंड आज मैं आपको थोड़ा थोड़ा जितना हो सके मैं दिखाती हूँ ये हो गया हम लोग का बेड्रूम सो ये देखें लाबर्स को यहां निकाल दिये हैं और ये बाहर ये विंडो से न धूप आती है तो हम लोग यहां रख देते हैं तो इन लोग थोड़ा धूप मिल जाती है यहां तो किचिन की बालकनी में मैं इस तरीके से यहां पर रखती हूँ और ये देखिए विंडो बंद करने के बाद भी कितना फ्यारा लगता है एकड़म ऐसा लगता वाल पेपर है और ये दूद वाइल हो रहा है यहां पर ये देखिए काफी सारा और ये बन रही है चाय जो कि मेरा मन कर रहा है पीने का तो बस चाय बनाना मैं स्टार्ट करती और ये देखिए मिस्री खतम हो गई थी तो ये पैकिट ले आए थे दो तो उसको मैं खोल के अब मैं डालूंगी क्योंकि हम लोग सुगर इस्तिमाल नहीं करतें बिल्कुल यूज नहीं करतें हम लोग करतें मिस्री और ये थोड़ी सी प्राइज का जादा होता है और जो डल है कि आप ये मिस्री का यूज करें बहुत जरूरी होता है और मैं काफी टाइम से मतलब वानियर जैसे से मैं मिस्री का यूज कर रही हूं जो की काफी अच्छा और हम लोग बहुत कम ही चाय पीते हैं जोड़ दिये मतलब मीठा ही घाना चोड़ दी अंदर से ही मन नहीं कर काई देखें किया इंब काफी सारी फीस देखें रोभू फीस है जो कि मैं आज इसको फ्राइ करूं गी और हम लोग आफ और फीस हम और क्या प्राइ से काते हैं चलूज देखाना रफाओर है आज में आपको इस वीडियो में तो पूरा नहीं दिखा पाइए हूँ, मैं next वीडियो में इसकी रेसिपी पूरी है next वीडियो में रहीगी तो आप जरूर देखिएगा इस वीडियो में नहीं हो पाया क्यूंकि नहीं दोतो हैं काफी एक दिन काही काफी लंबा वीडियो हो गया था तो इस वजे से मैं इसकी रेसिपी टोटल इस वीडियो में नहीं दिखा पाई तो आप ये दोनों वीडियो जरूर देखिएगा और ये देखे मैंने निकाली मसालिक लिए टू आनियान थोड़े से लहसून थोड़े से अध्रा किस तरीके से और और मिल्क भी बस हो चुका है चाई भी बन चुकी है मेरी और बस फिस को फ्राइ करना इस तरीके से और ये देखिए आज सबजी वगेरा लाए हैं अनियन्स वगेरा और इस तरीके से मैंने अपना किचीन को और इस तरीके से सेट की हूँ मैंने ये मैंने नारियल पानी पी ल और अगर पेट भरा हो तो बागी खाली हो तो पी लेते हैं हैं अगर बिधर भर ऊतना मन ही करता है बस मेरी चाए रेडी होने वाली है और मैं आप आपको दिखाती हूँ कि जो फीीष फ्राइख से पर करना है और शीएंधा यह ने किस तरिके से कौण किया चीजैं। सरसों की जो राई पीली वाली अतिना उससे बट इस बार में सिंपली तरीके से जो इंडियन वेपे सिंपल तरीके से बनता है वो मैं बता रही हूँ कि इन सब को ग्रेवी पीस के और मसाला रेडी करना होता है और इसको फिर वोई धनिया मिर्स पाउडर तो मैंने जिंग्ज कूट ली थी क्योंकि कूट लेने से एजी होता है और अब मैं इसमें डाल रही है थोड़ा सा जीरा थोड़ा सा पानी डाल के इसको ग्राइन कर लूँगी मसाले को और फिर मैं आपको नेक्स वीडियो में दिखाऊंगी कि किस तरीके से मैं रेडी कर रही हूँ फिस करी त तो ये देखे ये अब मैं ग्राइन करने रख दूँगी इसमें बहुत विजी डे होता है दिन भर अपन इस तरीके से मुबाइल के साथ काम करते हैं तो बहुत वक्त लग जाता है पूरे दिन वीडियो बना के और इस तरीके से डालना और अब देखिए अब मैं ऐलमन डा अब आखिए निकाल के और फिर खाते हैं और इसके साथ फिर और भी ड्राइफ फ्रूट्स वगरा होती है जैसे कि मैंने और भी आपको पहले वीडियो में बताया था कि इसमें काजू वगरा रहती है और अख्रोट रहता है पिस्ता रहता है और मुनक्का रहता है किसमिस इस तरीके सारी चीजे रहती हैं और अब मैं यह रग दूँगी और यह लगाती हूं में इसका ढखकन भी और यह देखिए मैंने मसाला बिल्कुल ग्राइन करके रेडी कर लिया फाइन बिल्कुल यह देख रहा है आप और मैं अब इसको फ्राइ करूंगी और मसाले को जब पूरी फ्राइ हो जाएंगी तो उसी ओयल में मसाले को रेडी करूंगी मैं और नेक्स्ट वीडियो को जरूर देखिएगा नेक्स्ट वीडियो फिर मुलकातों की दौा में याद रखिएगा अल्ला हाफीज